दोस्तों नमस्कार दोस्तों केंदर सरकार दो ओर्डिनेंस लेकर आई है जिनके अनुसार Enforcement Directed के चीफ और CBI के चीफ अब अपने पद पर 5 साल तक काम कर सकते हैं पहले ये कारेकाल जो था वहें दो साल का होता था जिसे एक साल तक बढ़ाने के लिए सुप्रिम कोट ने मान लिया था Enforcement Directed के जो वर्थमान चीफ हैं S.K. मिसराजी उनका कारेकाल 18 नौवंबर 2021 को पूरा होने को है शायद इसलिए केंदर सरकार संसद के सीथ कालिन सत्र से ठीक एक हफ्ते पहले ये दो ओर्डिनेंस लेकर आती है पहला ओर्डिनेंस C.V.C. यानि केंदरिये विजिलेंस कमिशन एक्ट के अंतरगत पास किया गया है जिसके अंतरगत ED Enforcement Directed काम करता है और दूसरा जो ओर्डिनेंस है वहे दिल्ली विसेश पुलिस इस्थापना Act के अंतरगत लाया गया है जिसके अधीन C.V.I. काम करती है तो इनके अब जो है पास साल का एक साल का टेनियोर नहीं होगा एक कमेट ही होगी जो लिखित में यह देते हुए तै करेगी कि क्यों दो साल से अधिक एक और साल का एक्स्टेंशन देने के लिए इन डाइरेक्टर्स की जरुत नेशनल इंटरेस्ट में है इस प्रकार एक-एक साल का एक्स्टेंशन तीन बार दिया जा सकता है जिसके लिए एक विसेस कमेटी लिख कर देगी कि उनको क्यों रखा जाना नेशनल इंटरेस्ट में है नमस्कार दोस्तों मैं चाहता हूँ कि मैं और काम करता रहूं और इसके लिए आपका सहयोग आपक्षित है धन्यवाद